साल 2012 में कलर्स पर प्रसारित हुआ रोमांटिक सीरियल मधुवाला तो आप सभी ने देखा ही होगा जिसमें हमें आरके और मधुवाला की खूबसूरत और एडवेंचर से भरी हुई लव स्टोरी देखने को मिली थी जिसने दर्शकों के दिलों पर इसकदर जादू चलाया क कि दर्शक इस सीरियल के ओफ एर होने के बाद से मधुवाला सीजन टू की डिमांड करने लगे थे लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि अब दर्शकों का इंतजार कत्म होने वाला है क्योंकि मेकर्स जल्द ही मधुवाला सीजन टू लेकर आ रहे हैं जिसकी स्टोरी, स्ट पार कास्ट और टीवी पर प्रसारित होने की तारीख से रिलेटेड सारी जानकारी आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं पर इन सब के बारे में जानने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें कलर्स पर मधुबाला सबसे पहले साल 2012 में प्रसारित किया गया था जिसकी कहानी आर के नाम के सूपर स्टार और मधुबाला नाम की एक जूनियर आर्टिस्ट पर आधारित है कि कैसे दोनों अलग-अलग बैक्राउंड से होने के बावजूद भी और एक दूसरे के बीच म सीरियल में इतना जाधा रूमैंस दिखाया गया था कि दर्शक इस शो को लेकर क्रेजी हो गए थे तबी तो दर्शक इस सीरियल का एक भी एपिसोड नहीं करते थे जिसकी वज़े से ये सीरियल हमेशा टी आर्पी में नमबर वण पर बना रहता था यही वज़े है कि सीरि एक और खुबसूरत मगर अनोखी लव स्टोरी दिखाई जाएगी जिसमें हीरो ना चाहते हुए भी हिरोईन की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा और किसी भी हाल में उसे पाने की कोशिश करेगा पर हिरोईन उससे हमेशा दूर भागती हुई नजर आएगी पर वो जब उसके प्यार को समझ जाएगी तो वो भी अपने आपको उसकी तरफ अट्रैक्ट होने से रोक नहीं पाएगी और फिर धीरे धीरे दोनों एक दूसरे के प्यार को समझने लगेंगे और दोनों ही शादी के बंधन में बंध जाएगे यही होगी इस सीरियल की कहानी पर आपको बता दें कि इस सीरियल की कहानी इतनी आसान नहीं होने वाली क्योंकि सीरियल में ट्विस्ट अंटरन बहुत जादा होने वाले हैं और दोनों की प्रेम कहानी में हमें काफी मुश्किल देखने को मिलेगी बात करें इस सीजन में नजर आने वाली स्टार कास्ट की तो आपको बता दें कि इस सीरियल में हमें पहले की तरह टीवी के बहतरीन अभिरेता विवियन डिसेना जो सीरियल में मुख्य हीरो के तौर पर नजर आएंगे और वहीं पहले की तरह हमें इस सीरियल में मुख्य अभिनेत्री के तौर पर दृष्टी धामी नजर आएंगी जो सीरियल में अपनी खूबसूरती का जल्वा बिखेर कर दर्शकों के दिलों पर काबू कर लेंगी पर आपको बता दें कि इनके साथ साथ इस सीरियल में आकांशा चामोला की भी न्यू एंट्री होने वाली है जिनका रोल काफी सस्पेंस में रखा गया है अंत में अगर बात की जाए कि मधुबाला सीजन टू टीवी पर कब प्रसारित होगा तो आपको बता दें कि इसके बारे में प्रोड्यूसर और डारेक्टर्स ने कोई भी जानकारी नहीं दी है जिसके चलते आपको मधुबाला सीजन टू का अभी थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा तो दोस्तों क्या आप सभी मधुबाला सीजन टू देखने के लिए एकसाइटेड है या नहीं आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम ख़बरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले